Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं आज की नई और फ्रेश रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि रिलीज़ की गई है Ministry Of Railway की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, रेलवे की तरफ से एक नई वैकेंसी निकल के सामने आ रही है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी होती है, क्योंकि इस तरह की आपकी जॉब्स अपडेट हज़ारों तरह इंडिया में देखने को मिलेगी। ये किस टाइप की जॉब है मैं सब कुछ बताऊंगा। ये इंडियन रेलवे का पार्ट है और एज अ टेक्नीशियन की पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यहाँ पर ये है कि विदाउट एनी एग्जाम्स के ज़रिए आपका सिलेक्शन होगा, यानी यहाँ पर कोई भी आपका एग्जाम्स नहीं होने वाला है। जो भी कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई करेंगे उनका वॉक इन इंटरव्यूज़ के थ्रू सिलेक्शन होगा। तो ये कहाँ से वैकेंसी निकाली गई है, किस टाइप की रिक्रूटमेंट है, हम डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पर ITI स्टूडेंट के लिए भी वैकेंसी है, Diploma वालों के लिए भी वैकेंसीज है और डिग्री यानी कि बीटेक वालों के लिए भी वैकेंसी निकाली गई है। तो जो भी ब्रांच से आपने कर रखी है, वीडियोस को पूरा वॉच कीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको इसमें मिलने वाली है। साथ में हम इसमें ये भी बताएंगे किस प्रकार की ये प्रोजेक्ट है, कैसे अप्लाई करना होता है, कहाँ से कहाँ से वैकेंसी निकाली गई है। देखिएगा, इस मैं पहले बता दूं, जितने भी कैंडिडेट हैं, इंडियन रेलवे एक ऐसा डिवीज़न है, इंडिया का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है इंडियन रेलवे। आ, अगर मैं बात करूं जैसे कि रोडवेज़ के मामले में या फिर हाईवेज़ के मामले में, और सबसे ईजीएस्ट रूट होता है आपका इंडियन रेलवे। तो इसमें बहुत सारे नेटवर्क हैं जहां पर जो ट्रैक बनाए जाते हैं या फिर जो ब्रिज बनाए जाते हैं जिससे रेलवे गुजरती है, उसका जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो आपका किसी ना किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस को दिया जाता है, जैसे कि एल एन टी हो गया या फिर अदर कोई इंचार्ज वगैरह को दी जाती है यहाँ पे, या तो कुछ कई सारी डिपार्टमेंट है जो रेलवे खुद करती है। तो यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ जो एक प्रोजेक्ट बेस पे वैकेंसी निकाली गई है, यवतमाल रेलवे प्रोजेक्ट, जो आपने थंबनेल में भी देखा होगा, यवतमाल रेलवे प्रोजेक्ट की तरफ से नई रिक्रूटमेंट निकाली गई है और इसको लीड करती है सेंट्रल रेलवे। सेंट्रल रेलवे एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस के थर्ड पार्टी के ज़रिए लीड किया जाता है, यानी कि उसको कॉन्ट्रैक्ट देता है, जैसे एल एन टी कॉन्ट्रैक्ट लेती है, बिल्कुल उसी की तरह की डिपार्टमेंट है और यहीं से वैकेंसीज है। सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियोस को ध्यानपूर्वक देखना कि कैसे अप्लाई करना है, क्योंकि सीवी सेंड करनी पड़ती है, किस प्रकार की सीवी आपकी होनी चाहिए। आइए बात करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक success dilip को सब्सक्राइब नहीं किए so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको बराबर मिलते रहे। साथ में Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, क्योंकि सीवी जब आप सेंड करोगे तो ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी, ईमेल आईडी आपको वहीं मिलेगी और कवर लेटर भी। इस पहले मैं आपको एक नोटिफिकेशन दिखाने वाला हूं। ये आपका रेलवे प्रोजेक्ट के तहत वैकेंसी निकाली गई है, जैसा कि मैंने बताया है। तो इनका जो प्रोजेक्ट आपका चलने वाला है नांदेड़ प्रोजेक्ट चलेगा। तो ये आपकी प्रोजेक्ट की नेटवर्क है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा ट्रेड की जाती है, यानी उनकी टेंडर निकाली जाती है अलग अलग बेस पे। तो इनका जो टेंडर लेता है एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन टेंडर लेता है, जिसको बनाया जाता है, उस टेंडर को क्लियर किया जाता है। तो उसी टेंडर प्रोजेक्ट में रेलवे का नांदेड़ वर्धा प्रोजेक्ट में आपको जो है जॉब की वैकेंसी निकाली गई है, जहां पर ITI Diploma डिग्री के लिए, और जो रिक्रूटमेंट निकाली गई है वो एचआर के थ्रू निकाली गई है। अब चलिए चलते हैं नोटिफिकेशन में। देखिए गाइस, इंडियन रेलवे में ऐसा बहुत सा कंस्ट्रक्शंस, ब्रिज वगैरह या फिर ट्रैक वगैरह बिछाने का काम प्रोजेक्ट को दिया जाता है, तो वहाँ पर जो वैकेंसी निकलती है, इस तरह बहुत वैकेंसी बल्क में हायरिंग होती है। आपने देखा होगा रेलवे के बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट वर्कर काम कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं कि वो ग्रुप डी पास करके गए हैं, उसका यही हिसाब की कि कॉन्ट्रैक्ट द्वारा वो गए हैं और एक जॉब पे अपॉर्चुनिटी ला के रखें। तो इस तरह की जॉब्स अपडेट आपको चाहिए तो बताना, क्योंकि बहुत सारी जॉब्स निकलती रहती है। अभी जिस रिक्रूटमेंट के बारे में बताने वाला हूँ ये है आपका Yavatmal railway project infrastructure HR recruited है, पूजा वर्ड्स देख सकते हैं, इनके द्वारा पब्लिश की गई है। तो एचआर है उस डिपार्टमेंट का जो रेलवे का प्रोजेक्ट लेती है। ओके, तो इस तरह की रिक्रूटमेंट हमेशा निकलती रहती है। अब यहाँ पे मैं बताऊंगा क्योंकि वैकेंसी तीन से चार तरह की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे। ओके, और इनका हाई स्पीड रेल नेटवर्क जो बुलेट ट्रेन का जो प्रोजेक्ट है वो भी चलता रहता है, तो उसकी भी वैकेंसी आती है। सबसे पहले देखो पोजीशन नंबर वन पोजीशन है सर्वेयर की, तो ये वैकेंसी निकाली गई है। दो तरह की नोटिफिकेशन है, दोनों मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियोस को ध्यानपूर्वक देखना। पोजीशन है सर्वेयर की, जहां पर एजुकेशनल ITI पास आउट होनी चाहिए या फिर Diploma. ITI है तो सर्वेयर होनी चाहिए या फिर Diploma है तो सिविल इंजीनियरिंग होनी चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगी गई है एक साल या फिर आपने डिग्री कर रखी है तो दो साल, Diploma होल्डर यानी एक डिग्री किए हुए हैं तो एक साल, अगर आपने Diploma होल्डर हैं तो दो साल मिनिमम। लोकेशन इसकी नांदेड़ और महाराष्ट्र होगी। दूसरा नंबर जो नोटिफिकेशन है आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं सिर्फ इसमें बात करूंगा आपके ITI स्टूडेंट के लिए जो ड्राफ्टमैन सिविल की वैकेंसीज है, तो इसमें एजुकेशन Diploma या फिर ITI सिविल इंजीनियर से कर रखें, ऑटो कैड सर्टिफिकेट होता है एक आपको आ, सिविल इंजीनियर्स वालों के लिए, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। अब ITI के कौन से ट्रेड अप्लाई करेंगे इसमें, ड्राफ्टमैन सिविल वाले अप्लाई करेंगे या फिर ड्राफ्टमैन मैकेनिकल वाले, इसमें दोनों अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पोजीशन आपका पोजीशन है जो कि आपका ड्राफ्टमैन एस एन टी। अब इसमें कौन अप्लाई कर सकता है, Diploma के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आपने ITI कर रखी हो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग्स में, मैकेनिकल में। अब इनमें बहुत सारे कैंडिडेट ITI वाले अप्लाई कर सकते हैं, Diploma, Diploma इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और auto CAD certificate. Otherwise ITI किए हैं तो इलेक्ट्रिशियन इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक हो गया, उसके बाद मैकेनिकल यानी कि फिटर हो गया, मशीनिस्ट हो गया, वेल्डर हो गया। इस ट्रेड का जो मैंने अभी ट्रेड का नाम लिया है वो सारी ट्रेड के कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके, ITI स्टूडेंट, बट यहाँ पे मिनिमम थ्री ईयर की एक्सपीरियंस मांगी गई है एस एन डी ड्राइंग या फिर डिजाइनिंग में। आपके पास नहीं है, आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो आपको सीवी सेंड करनी है। सीवी सेंड करने में पैसा नहीं लगता है। अब आप सीवी सेंड करके बोलोगे सर यहाँ पे बहुत बार अप्लाई किए हैं लेकिन रिप्लाई नहीं आता है, तो यहाँ पर मिनिमम एक्सपीरियंस मांगा गया है गाइस। मान लो अगर आपने दस स्टूडेंट ITI के अप्लाई किए हैं या फिर Diploma वालों के, जिनके पास एक्सपीरियंस है उनको पहले हायर किया जाएगा। आप फ्रेशर हैं तो आपका जब एक्सपीरियंस इसमें कंप्लीट हो जाता है, अगर सीट बचती है खाली तो ही आपको बुलाया जाएगा। ओके, तो ये डिपार्टमेंट पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट है पोजीशन ड्राफ्टमैन की इलेक्ट्रिकल में, यहाँ पर भी Diploma और ITI के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, आपने ITI कर रखी हो, इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, यहाँ पर भी मैकेनिकल यानी कि फिटर और मशीनिस्ट एंड वेल्डर, ये भी ट्रेड कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसकी भी नांदेड़ महाराष्ट्र में आपकी पोस्टिंग होगी। ओके, तो ये पूरी नोटिफिकेशन है। अब बोलोगे सर सीवी सेंड कहाँ करनी है, तो सीवी सेंड करना ईमेल आईडी ये है, ये ईमेल आईडी डायरेक्टली आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर Telegram Channel success dilip का ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको ईमेल आईडी मिल जाएगी। देन आपको नहीं मिलती है तो success dilip का LinkedIn प्रोफाइल, जी हाँ दोस्तों, आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ये हमारा success dilip का ऑफिशियल LinkedIn प्रोफाइल है, आप इसको फॉलो ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर निरंतर आपको जॉब्स अपडेट मिलती रहेगी बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस की, जैसे जो भी डिपार्टमेंट द्वारा पब्लिश की जाती है। ओके, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी LinkedIn के, आप इसके ज़रिए भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अभी अभी यहाँ पे पब्लिश मिल जाएगी अर्जेंट हायरिंग, यही आपका यवतमाल रेलवे प्रोजेक्ट। तो यहाँ पर आपको अभी लिंक दे दी जाएगी कैसे ईमेल आईडी आपको यहाँ पे सेंड करनी है। तो ये भी रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है, पहले उसकी अप्लाई करना, उसके बाद ये फॉर्म अप्लाई करना। ये फॉर्म भी आप देख सकते हैं, ये भी पोजीशन सर्वेयर की है, नांदेड़ महाराष्ट्र में जॉब लगेगी। दूसरी सुपरवाइजर सिविल इंजीनियर के लिए Diploma या फिर बीटेक आपने कर रखी हो सिविल इंजीनियर्स में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, इसकी भी नांदेड़ में लगेगी, नांदेड़ महाराष्ट्र। ओके, और ये ईमेल आईडी है, इस ईमेल आईडी में आपको अपना रिज्यूमे सेंड करनी है। ओके गाइस, तो मैंने दो तरह की नोटिफिकेशन बताई है और दोनों की ईमेल आईडी कैसे आपको सेंड करनी है ये भी बताई है। एक मिनिस्ट्री द्वारा, Ministry Of Railway द्वारा प्रोजेक्ट निकाली जाती है। जैसे मान लो कि गवर्नमेंट प्रोजेक्ट निकालती है रेलवे की, उसको थर्ड पार्टी कॉन्ट्रैक्ट में लेता है, जो टेंडर जारी होता है, फिर वो करवाता है। तो जो आपकी जॉब लगेगी, जब तक प्रोजेक्ट चलेगी तब तक आपकी जॉब होगी, क्योंकि ये डिपार्टमेंट पे ही निर्भर करती है। और प्रोजेक्ट कम से कम मान लो 2030 तक चलने वाली है, तो अप्रॉक्सीमेटली हर एक प्रोजेक्ट में आपको वहाँ पर काम करने का मौका मिलेगा। देन बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट है तो उस पर काम करने का मौका मिलेगा। और एज की मैं बात करूँ, 18 साल से लेकर 35 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन वगैरह इसमें कुछ नहीं मिलता है। बाकी बात सैलरी की मैं बात करूं तो लगभग 25 से 30 हज़ार तक आपको पर मंथ सैलरी दी जाएगी, और एक्सपीरियंस से भी डिपेंड करता है, एक्सपीरियंस ज़्यादा है तो सैलरी भी ज़्यादा मिलेगी। तो जाओ जाकर अपना सीवी सेंड करें, सीवी के साथ साथ कवर लेटर भी लगाएं। कवर लेटर का लिंक आपको टेलीग्राम में मिलेगी, तो Telegram Channel में कवर लेटर लगा लेना। ओके, कुछ डाउट है तो कमेंट करके बताना। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।